Hello friends, mai hu rajan और स्वागत है आप सभी का हमारे channel Dileep tailors and boutique में। फ्रेंड्स, आज की इस video में हम बात करेंगे आर्महोल पे आने वाली समस्या और उसके समाधान के बारे में। तो मुख्य रूप से फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे कि आर्महोल में फुग्गा क्यों आता है, आर्महोल का चार्ट आप किस तरीके से आर्महोल लेंगे उसके बारे में बताऊंगा, आर्महोल गोलाई देने का सही तरीका क्या है और इसके अलावा आर्महोल छांटने का तरीका क्या है। तो ये सब कुछ मैं आज इस video में आप लोगों को क्लियर करने वाला हूँ। सबसे पहले यहाँ पर देखना आर्महोल का चार्ट। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ चेस्ट साइज के हिसाब से आर्महोल का चार्ट है। 28 इंच का चेस्ट है तो हम आर्महोल कितना लेंगे, साढ़े चार लेंगे। 30 इंच का चेस्ट है तो हम आर्महोल कितना लेंगे, पौने पाँच। बत्तीस का चेस्ट है तो पाँच इंच। यहाँ पर यह ध्यान रखना कि आर्महोल जो हमारा टेक्निक है ना गोलाई देने का, वो हम बिल्कुल करीब से देते हैं, इसलिए हम आर्महोल को जब सीधा सीधा नापते हैं ना तो ये बहुत कम रखते हैं। चौंतीस में सवा पाँच लेंगे, छत्तीस में साढ़े पाँच, अड़तीस में पौने छः इंच, चालीस में छः इंच, बयालीस में सवा छः, चवालीस में साढ़े छः, छियालीस में पौने सात, अड़तालीस में सात और पचास में सात इंच लेंगे फ्रेंड्स। तो ये वो निशान है जो हम आर्महोल पे बिल्कुल सीधा सीधा लगाते हैं, ठीक है। अब ये कौन सा निशान है उसको क्लियर करने के लिए यहाँ पर मैं आप लोगों को एक ब्लाउज का ड्राफ्ट बना करके एक पूरा क्लियर दिखा रहा हूँ। तो हम सबसे पहले शुरुआत करेंगे एक डबल फोल्ड पेपर के साथ, जो कि हमने यहाँ पर ले लिया है। अब इस पेपर को हम अभी क्या करेंगे, एक स्केल लेंगे और बिल्कुल सीधा निशान लगाएंगे यहाँ पर, ध्यान दीजिएगा, ये ऐसा। यहाँ पर हम एक बिल्कुल सीधा निशान लगाएंगे जो कि होगा हमारे लंबाई का पंद्रह इंच का, ठीक है। इसमें मार्जिन वगैरह पूरा इंक्लूड करके मैं पंद्रह इंच पे निशान लगा रहा हूँ। ये निशान हम दो जगह पे लगाएंगे और स्केल से इसको बिल्कुल सीधा मिला देंगे। अब ये निशान जैसे ही हमने मिलाया उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम शोल्डर का नाप लेंगे, ठीक है। तो जैसे हम शोल्डर यहाँ पर रख रहे हैं साढ़े पाँच इंच का, तो साढ़े पाँच इंच का हम यहाँ पे निशान लगा दिए, ये ऐसे। और फिर हम आर्महोल का निशान लगाएंगे। ये निशान सीधा लगाने के बाद यहीं पर बात आती है आर्महोल की। तो फ्रेंड्स यही वो निशान है, जैसे कि हम मान के चलिए छत्तीस इंच चेस्ट का बना रहे हैं तो यहाँ पर हमें निशान लगाना है साढ़े पाँच इंच का, जैसे कि मैंने थोड़ी देर पहले बताया अभी चार्ट के माध्यम से। तो ये साढ़े पाँच इंच का हमने निशान लगा दिया। अब स्केल से इस निशान को हम सीधा मिलाएंगे। तो ये वही चार्ट था इसी निशान के लिए, ठीक है। ये जो चार्ट मैंने आप लोगों को दिखाया केवल इसी निशान के लिए ये पूरा चार्ट दिया गया है। अब इसके बाद हम बात करते हैं चेस्ट साइज़ की। तो चेस्ट साइज़ जैसे छत्तीस इंच मैंने कहा, तो इसका सीधा सीधा चौथा हिस्सा लेंगे, ब्लाउज का नाप है ये, ये इस तरह से। उसके बाद हम क्या करेंगे, सवा इंच सिलाई मार्जिन लेंगे, ठीक है। अब आ जाते हैं नीचे कमर पे। कमर जैसे मान के चलो तीस इंच का है तो साढ़े सात इंच का निशान लेंगे, चौथा हिस्सा लेंगे और उसके बाद हम लेंगे नीचे कमर पे सवा दो इंच का मार्जिन, क्योंकि नीचे डॉट लगता है। अब ये चीज़ें तो क्लियर है, इसको हम स्केल से मिला देंगे, ये ऐसे।
तो इसके बाद अब हम बात करते हैं आर्महोल के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले ये ध्यान रखना कि जब भी हम आर्महोल डिसाइड करते हैं कि हमें आर्महोल की गोलाई देनी है तो हमें ये मालूम होना चाहिए कि ब्लाउज का जो पैटर्न है वो कौन सा है। जैसे मान के चलो आप बना रहे हैं डीप गला, तो आप आर्महोल को कितना डाउन करेंगे, हाफ इंच डाउन करेंगे। ये एक एक चीज़ें आप ध्यान से देखिएगा, जो चीज़ें मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। ये इस तरह से हाफ इंच नाप करके आपको इसको अंदर की तरफ डाउन करना है। ये हमारे टेक्निक में अलग तरीके से मैं आप लोगों को बताता हूँ। ये देखिए, अब यहीं पर अगर हम बात करें कि आर्महोल हमें नापना है कॉलर वाले ब्लाउज के लिए, ठीक है। तो कॉलर वाले ब्लाउज में आप सीधा सीधा एक इंच डाउन करेंगे अंदर की तरफ। तो यहाँ से एक इंच नापे, ये ऐसे, और फिर इसको डाउन कर देंगे। तो ये कॉलर वाले का हो गया। और जैसे आप बोट नेक, हाई नेक वगैरह बना रहे हैं तब आपको इसको पौन इंच डाउन करना है, ठीक है। तो वो अलग टेक्निक होगा। इस तरह से आप पौन इंच नापेंगे और निशान लगा देंगे। अब ये तो बात हो गई डाउन करने के तरीके के बारे में। इसके बाद बात आती है आर्महोल गोलाई देने के बारे में। तो यहाँ पर ध्यान देना, आर्महोल की जो गोलाई है ना वो हम एक इंच की दूरी से देते हैं। अब मैं एक इंच नॉर्मली बोल तो देता हूँ, लेकिन आपको एक इंच नापना कहाँ से, यहाँ से नापना है, ठीक है। यहाँ से तिरछा नापोगे एक इंच, इस तरह से ये हो गया। अब बिल्कुल करीब से आपको गोलाई देनी है, ये देखिए, ये ऐसे इतना करीब से आप ऐसे इसमें गोलाई दे देंगे। तो ये आपकी पहली गोलाई होगी। पहली गोलाई मतलब सामने पल्ले की गोलाई। अब उसके बाद मैं क्या कहता हूँ कि दोनों गोलाइयों के बीच में आपको पौन इंच का गैप रखना है। तो ये इस तरह से पौन इंच का निशान लगाएं, अभी जो हम गोलाई लगाएं वहां से पौन इंच, और फिर ये इस तरह से ये दूसरा गोलाई हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखना हम क्या करेंगे, यहाँ पर चेस्ट की तरफ जाते जाते ये जो आपका आर्महोल निशान है ना, ये इस तरह से डाउन होगा, ये ऐसे, तब आपका आर्महोल गोलाई जो है परफेक्ट आएगा और इसका शेप बराबर से बैठेगा, ठीक है। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। अगर इस तरह से गोलाई दोगे, ये बिल्कुल सही तरीका है गोलाई देने का। इस तरह से गोलाई देंगे तो फुग्गा वगैरह आने की 50 से 60% समस्या यहीं पर ख़त्म हो जाती है। इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। इसके बाद देखना, यहाँ पर मैं आप लोगों को कुछ कुछ चीज़ें और बताऊंगा। जैसे कि हम इसको पहले कर लेते हैं कटिंग, इसको मैं काट देता हूँ पहले पूरा, और उसके बाद आप लोगों को कुछ चीज़ें यहाँ पर और समझाऊंगा। अब देखिए, आपका सामने का और पीछे का पल्ला अलग-अलग हो चुका है। तो हम आर्महोल को जब छांटने की बात करते हैं ना, खासकर कपड़े पर आस्तीन को फिट करने से पहले हमें आर्महोल चेक करना जरूरी होता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, छांटेंगे सामने के पल्ले को, और उसके बाद मैं आप लोगों को बिल्कुल क्लियर तरीके से समझाऊंगा कि किस प्रकार से आपको और छांटना चाहिए आस्तीन को फिट करने से पहले। देखिए, अभी हम इसको इस तरह से छांट देते हैं।
ये देखिए, ये हमने छांट दिया। सामने और पीछे का जो पल्ला है ना, ये देखिए, ये इतना आपका गैप आएगा। यहाँ पर देखिए इस तरह से इतना गैप आएगा। तो आपको क्या करना है, जैसे आप आस्तीन की कटिंग कर रहे हैं, ठीक है, मान लीजिए आपने एक आस्तीन का कटिंग किया और इसको मिला करके देखे, उसके बाद आपको ज़रूरत महसूस हो गई आर्महोल को थोड़ा और छांटने की। कितना छांटने की? हाफ इंच छांटने की। ये देखिए इतना हमें छांटने की ज़रूरत पड़ गई। तब के केस में हम क्या करेंगे, इसको देखिए ये इस प्रकार से मैं निशान लगा करके बता रहा हूँ, आप डायरेक्ट भी छांट सकते हैं, ये ऐसे छांटना है, ठीक है। और वहीं आपका सामने का जो पल्ला है वो यहाँ से ये इस तरह से छांटेगा। अब कुछ लोग यहाँ पर छांटने में गलती क्या करते हैं, केवल पीछे पल्ले को छांट देंगे, सामने पल्ले को भूल जाते हैं, या कुछ लोग सामने पल्ले को छांट देंगे, पीछे पल्ले को भूल जाते हैं। लेकिन ऐसा नहीं करना है, आपको बराबर छांटना है और उसी शेप में लाना है जो अभी है। तो ये इस प्रकार से पहले छांटेंगे। देखिए ये मैं कब के लिए बता रहा हूँ, जब हम आस्तीन फिटिंग करते हैं और हमें ज़रूरत महसूस होती है आर्महोल को छांटने की, ताकि फुग्गा वगैरह मत आए, तो आप इस प्रकार से छांटेंगे। उसके बाद ये जो सामने का पल्ला है ना, इसको अलग से और आपको छांटना है, ताकि दोनों का शेप जैसे पहले था वैसे छांटने के बाद भी हो जाए। मतलब पौन इंच का जो डिस्टेंस है वो बिल्कुल रहना ही चाहिए, ठीक है। मैं यहाँ पर ये मार्किंग लगा करके आप लोगों को दिखाता हूँ। ये देखिए इसमें ये डिस्टेंस अभी भी बरकरार है। तो इस तरह से आपको यहाँ पर छांटना है। ये चीज़ आप बिल्कुल ध्यान में रखेंगे, ये बहुत ज़रूरी हो जाता है फ्रेंड्स आर्महोल के लिए। ये एक छोटी सी टिप्स है, लेकिन आप लोगों के लिए बहुत काम आएगी और उम्मीद करता हूँ आर्महोल पे आने वाली बहुत सारी समस्याएं केवल इसी video से आप लोगों की ठीक हो जाएंगी। और आगे आर्महोल से रिलेटेड मैं और ढेर सारी वीडियोस लेकर के आऊँगा। जो भी आप लोगों की परेशानी है आप लोग कमेंट्स कर सकते हैं, मैं उन सब के ऊपर में भी वीडियोस बनाऊंगा और आप लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। उम्मीद करता हूं ये video आप लोगों को पसंद आई होगी। video अगर पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं rajan आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए video में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।